जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बेहतर होंगे और अपनी तैयारी भी बहुत ही शानदार तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, यूपी police कांस्टेबल का रजिस्ट्रेशन क्लोज्ड हो चुका है। अब जो सबसे बड़ी चीज़ है वो ये है कि सर कितने फार्म यहाँ पर भरे गए और कितना कंपटीशन अब होने वाला है। अगर फार्म की संख्या ज़्यादा होगी तो श्योर है कि आपका जो कंपटीशन है वो कहीं ना कहीं बढ़ेगा। तो अगर हमारा कंपटीशन बढ़ रहा है तो अब हमें किस लेवल की तैयारी करनी पड़ेगी, जिस तरीके से हम अपनी तैयारी को कर रहे थे क्या उतने पे ही हमारा सिलेक्शन होने वाला है या फिर हमें अब और भी इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। जो सेफ स्कोर आपको मैंने बताया था क्या उसको भी इंक्रीज करना पड़ेगा या अभी तक वो चीज़ सही है उतने पे ही हमारा सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो इस वीडियो में ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर जानेंगे, तो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, इसलिए इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कितने फार्म यहाँ पर भरे गए हैं। तो देखो, जो आपके फार्म भरने की संख्या है यानी कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर है कि कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं वो है लगभग 50 लाख के आसपास। अब 50 लाख लड़कों ने अगर रजिस्ट्रेशन किया है तो ज़रूरी नहीं है कि एग्ज़ाम भी 50 लाख बच्चे यहाँ पर देने वाले हैं। इसमें से कुछ रजिस्ट्रेशन ऐसे हैं जो फर्जी हैं। अब फर्जी का मतलब क्या यहाँ पर हो जाता है? फर्जी का मतलब ऐसे है कि किसी ने किसी को समझाने के लिए रजिस्ट्रेशन किया तो वो यहाँ पर हो जाता है, या किसी ने क्या किया, रजिस्ट्रेशन तो कर दिया लेकिन उसके बाद में उनका फाइनल सबमिट नहीं हुआ है। तो जो नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन है वो तो सबका दिखाएगा, लेकिन एडमिट कार्ड तो उन्हीं का आएगा जिनका फाइनल सबमिट हुआ है, जिन्होंने फीस पेमेंट करी है। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिन्होंने फीस पेमेंट नहीं करी होगी, बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट होंगे जिनके फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाएंगे, जिनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। तो ये जो बहुत सारे इस तरीके के कैंडिडेट यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर हम मान लेते हैं कि इन सभी को हटा दिया जाए और इनकी संख्या 5 से 8 लाख के आसपास अगर हो जाती है तो जो आपके फार्म हैं वो लगभग 40 लाख प्लस हैं। यानी आप ये मान सकते हैं कि 40 लाख बच्चे तो कम से कम एग्ज़ाम आपका देंगे ही देंगे। अब 40 लाख बच्चे अगर आपका एग्ज़ाम देने वाले हैं तो जो आपका कंपटीशन है वो कितना बढ़ जाएगा? भाई अंदाज़ा तो यही लगाया जा रहा था कि हाँ 30 से 35 लाख के आसपास में बच्चे यहाँ पर आ सकते हैं, लेकिन ये आंकड़े उसको पीछे छोड़ करके बहुत आगे यहाँ पर निकल चुके हैं। लेकिन अगर हम बात करें सर कंपटीशन की कि कितना बढ़ रहा है यहाँ पर कंपटीशन, तो देखो मैं इसके लिए आपको बता दूँ कि ये 50 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, अगर इसको 1 करोड़ बच्चे भी फॉर्म भर देते, ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसका जो कंपटीशन का लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो कंपटीशन होता है वो इस भीड़ से नहीं होता है। कंपटीशन होता है उन सीरियस कैंडिडेट से जो सच में 60,244 पदों पर अपना हक जमाने की कोशिश करते हैं और अधिकार रखते हैं कि नहीं हमारा इस एक सीट पर हमारा अधिकार है, और उसके लिए वो जी तोड़ मेहनत करते हैं, और उसमें भी जो थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत कर लेता है उसका सिलेक्शन यहाँ पर हो जाता है। तो आपको क्या करना है, इस नंबर से घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि अब हमारा कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि जो सीरियस कैंडिडेट हैं उनसे आपकी लड़ाई है, उनसे आपकी फाइट है, उनसे आपका कंपटीशन है। इस भीड़ को देख करके आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, ठीक है। और जो सीरियस कैंडिडेट होते हैं वो बहुत गिने चुने होते हैं, तो इस 50 लाख की भीड़ में भी वो कम ही होंगे। आपका ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 लाख लड़के ऐसे होंगे जिनका कंपटीशन यहाँ पर होने वाला है, जो सिलेक्शन की भीड़ में रहेंगे।
और आप तो जानते हैं कि सिलेक्शन केवल 60,244 बच्चों का ही यहाँ पर होने वाला है। तो आपकी तैयारी जिस भी लेवल की थी वो सही चल रही है। अगर आपके अभी भी 210 220 नंबर आ रहे हैं तो वो सही आ रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि आप सभी क्या करते हैं कि जैसे किसी मॉक टेस्ट को आपने दिया, वो चाहे ऑनलाइन का मॉक टेस्ट हो या फिर ऑफलाइन पे आप उसको प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो, इसमें किसी ऐसा प्रैक्टिस सेट होता है, कोई ऐसा मॉक टेस्ट होता है जिसमें आपके नंबर अच्छे आ जाते हैं तो आपको लगता है चलो ठीक है मेरा सिलेक्शन तो यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन जैसे ही अगला आपने मॉक टेस्ट दिया और उसमें आपके नंबर बहुत कम आ गए, अंडर 200 आ गए, तो आपको लगता है कि मेरी पढ़ाई अभी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपकी पढ़ाई अच्छी हो गई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप जितने भी मॉक टेस्ट लगाएंगे सब में आपके अच्छे नंबर ही आएंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो इसलिए अगर किसी में कम नंबर आ जाएं तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, और अगर किसी में बहुत ज़्यादा नंबर आ जाते हैं तो आपको बिल्कुल उड़ने की ज़रूरत नहीं है कि अब तो मेरा सिलेक्शन तय है, अब हमको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं है। आपको जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता है आपको पढ़ते रहना है, अपनी तैयारी को और इम्प्रूव करते रहना है, क्योंकि एग्ज़ाम कैसा आएगा इसके बारे में किसी को नहीं पता है, वहाँ पर कौन से क्वेश्चन आ जाएंगे किसी को नहीं पता है। तो अगर आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी है, अभी भी आपको तैयारी करने की ज़रूरत है। तो उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आ गई होंगी। जो रजिस्ट्रेशन के आंकड़े हैं इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको जिस लेवल की आप तैयारी कर रहे थे बस वैसे ही आपको लगे रहना है। और अगर आपने वाकई में दिल से मेहनत करी होगी, आपने तैयारी को अपना 100% दिया होगा, आपने अपने रातों की नींद को त्यागा होगा, तो श्योर है कि ये जो 60,244 पद हैं इनमें एक पद पर आपका नाम लिखा हुआ है और बहुत ही जल्द आप भी इस वर्दी में दिखने वाले हैं। तो इन सभी चीज़ों को सोचते हुए आप अपनी तैयारी को करते रहिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। जय हिंद।